भारत और चीन के सीमा पर जो हुआ है, चीन के द्वारा जो दुस्साहस करते हुए और हमारे भारत के सैनिकों को जो घात किया है, उससे हम समस्त जितने भी भारतवासी हैं उनको आघात लगा है। लेकिन हमारे सैनिकों का जो शहादत है उनकी, उनका जो शौर्य है जो उन्होंने दिखाया है वो व्यर्थ तो नहीं जाएगा। किंतु ये चाइना का निरंतर ये इतिहास देखिए, हमेशा धोखा, निरंतर धोखा। और तो और उन्होंने जब दलाई लामा जी को नहीं छोड़ा तो और वो क्या करेंगे। मेरा इसमें केवल एक ही भारतवासियों से निवेदन है कि भविष्य में वह चीनी उत्पाद के लिए जो चाइना में निर्मित हैं उनका उपयोग करना यदि बंद कर देते हैं तो हम लोगों का स्वाभिमान तो जगेगा ही और चीन के लिए आर्थिक आघात लगेगा। इस संदर्भ में मेरा समस्त भारत की जो राजनीतिक पार्टियां हैं उनसे विशेष निवेदन है कि ये कभी चर्चा ना करें कि भारत क्या कर सकता है, भारत क्या करेगा। सैनिकों का और आप कुछ न कर सकें तो मनोबल कभी न तोड़ें। सैनिक अपना घर छोड़कर, अपना परिवार छोड़ कर के सीमा पर केवल हम लोग सुखी रहे अपने परिवार में, इसलिए सेवा दे रहे हैं। वह भारत माता के लाडले जो कि जय हिंद करते हुए अपने देश के कारण, अपनी देश की रक्षा के कारण, अपने भारतवासी भाइयों की रक्षा के लिए अपने प्राण गंवा देते हैं। इसलिए कभी ये न कहें कि भारत क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता है। इसलिए अब चूंकि भारतीय सेना ने भारत और चीन की सीमा पर वो करके दिखा दिया है जो चीन को भी समझ में आ चुका है कि भारतीय सेना क्या कर सकती है। इसलिए हमारी देश की सेना महान है, इसमें कोई संदेह नहीं है। और संभवतया आगे तो भविष्य तो ठाकुर जी जाने, लेकिन चीन को अब बहुत सोच करके आगे बढ़ना होगा कि अब हल्के में भारत को न ले। लेकिन हमारा सभी से निवेदन ये है कि चीनी उत्पादन के लिए, यानी चाइना से बने हुए जो उत्पाद हैं उनका उपयोग करना बंद करें और हम लोग भी चाइना के उत्पादन जो भी हैं भविष्य में प्रयोग नहीं करेंगे, ऐसा संकल्प लेते हैं।